नमस्ते दोस्तों, स्वगत है आपका अभीशिक पॉमिस्ट्री के एक और एपिसोड में, जहां हम नए और इंट्रेस्टिंग एस्पेक्ट्स को एक्स्प्लोर करते हैं, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हाथों पर बालों के बारे में, क्या आप जानते हैं कि हाथों बाल बहुत कम है, या बिलकुल भी नहीं है, तो यह simplicity और sensitivity को indicate करता है, ऐसे लोग generally soft spoken और gentle nature के होते हैं, यह लोग logical और practical thinking में believe करते हैं, और इनके decisions में simplicity दिखाई देती है, इनका nature kind hearted और compassionate होता है, यह लोग बहुत thoughtful और understanding होते हैं, यह दूसरों के emotions को असानी से समझ लेते ह और इनकी empathy level बहुत high होती है, यह लोग creative और artistic nature के भी होते हैं, कभी-कभी यह लोग ज्यादा sensitive हो जाते हैं, और चोती-चोती बातों को दिल से लगाने लगते हैं, इन्हे decision making में कभी-कभी confusion face करना पड़ता है, क्योंकि यह लोग सबकी feelings को ध्यानमेन रख कर अपने decisions लेते ह अगर आपके हाथों पर बालों का amount normal है, तो यह एक balanced और stable personality को indicate करता है, ऐसे लोग अपने काम और personal life में balance बना के चलना जानते हैं, यह लोग practical और realistic approach को follow करते हैं, और अपनी life में consistency रखते हैं, यह लोग dependable और trustworthy होते हैं, इनका nature grounded होता है, और यह अपने परिवर और दोस्तों के लिए हमेशा available होते हैं, यह लोग decision making में mature और balanced होते हैं, कभी-कभी यह लोग अपने comfort zone में इतना busy हो जाते हैं, कि नए opportunities को explore करने में hesitant feel करते हैं, इनमें कभी-कभी risk taking ability की कमी भी हो सकती है, अगर आपके हाथ पर excessive बाल हैं, यह आपके passionate और intense nature को indicate करता है, ऐसे लोग बहु यह लोग highly motivated और ambitious होते हैं, इनका determination इन्हें अपने field में success दिला सकता है, यह लोग confident और dynamic personality के मालिक होते हैं, कभी-कभी यह लोग aggressive और impatient हो सकते हैं, इनका temper जल्दी outburst कर सकता है, और कभी-कभी यह लोग अपने passion में overboard भी चले जाते हैं, इन्हें अपने emotions को control में रखने की जर ज्यादा होता है, male pomps पर ज्यादा बाल होना एक strong और assertive personality को show करता है, यह लोग physical strength में strong होते हैं, और अपने goals को achieve करने में determined होते हैं, female pomps पर कम बाल होना उनके soft, nurturing और empathetic nature को show करता है, यह लोग emotionally sensitive होते हैं, और इनका nature caring होता है, लेकिन अगर female pomps पर excessive बाल हो, तो यह उनके strong- build, और independent nature को indicate करता है, तो दोस्तों, यथी हाथो पर बालों के patterns के बारे में एक detailed discussion, pomistry में ये small details भी बहुत कुछ reveal कर सकती हैं, आपका हाथ और उस पे बाल आपकी personality के बारे में कैसे clues देते हैं, यह जानना बहुत interesting है, अगले episode में हम एक और fascinating topic के बारे में बात करेंगे, तो अभीशिक Pomistry चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो को like और share करें, अपने हाथ की लकीरों में छूपी हुई, कहानी को explore करने के लिए बने रही है हमारे साथ, धन्यवाद